चलिए तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का वाईफाई स्टडी चैनल पर, changing the way of learning, WiFi study is a part of Unacademy. नमस्कार, एक बार फिर से आपके नए नए टॉपिक जो आपके स्टार्ट करे हैं मैंने, उनमें आपका स्वागत है। देखिए कल हमने सारे साइंस अपडेट कर लिए थे, आज हम सारे डिफेंस अपडेट करेंगे और आ, शायद मैंने कल का भी आपका टॉपिक लगा दिया है, ठीक है। कल हम सारे ब्रांड एम्बेसडर जितने भी अभी लेटेस्ट बने हैं, चाहे वो इंडिया का हो या फिर इंटरनेशनल लेवल पे, तो आपका क्वेश्चन सारा जो है कवर होने वाला है। शेयर करो मैक्सिमम यार, कभी कभी लेट हो जाते हैं just because of technical error, ठीक है। क्लास इसी वजह से नहीं लग पाई, थोड़ा सा लेट हो गया पाँच दस मिनट। चलिए तो फिर स्टार्ट करेंगे अपने सेशन को, शेयर करिएगा मैक्सिमम। और दोस्तों ध्यान रखिएगा, आप टेस्टथोन का हिस्सा ज़रूर बनिए। ये एसएससी रेलवे का जो टेस्टथोन है ये आपको स्कैन कोड पे मिल जाएगा, है ना, यूटिलाइज कर लेना सारे के सारे, ठीक है, मिस मत करना कोई सा भी। आपका इसका स्कैन कोड भी अवेलेबल है एसएससी रेलवे का, एसएससी के नोट्स भी अवेलेबल रहेंगे आपके, ठीक है। और दोस्तों आपका जो मिशन एसएससी है अनअकैडमी का, इसका हिस्सा बनिए। ये भी एक पाँच सितंबर को बहुत अच्छा लाइव इवेंट होने वाला अनअकैडमी वन का, कल होगा, तो मिस मत करना यार, ठीक है। चलिए बाकी आपके लिए अनअकैडमी आस्क डाउट जैसे फीचर्स, स्पेशल सेशन अवेलेबल हैं, ठीक है। और जो आपका टेलीग्राम चैनल है ये ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल इसलिए ज्वाइन कर लिया करो सो डेट कि देखो ये जो वीडियो है ना, इस वीडियो का पर्पस है कि अगर आप एक घंटा इस वीडियो को देख गए ना, इसके बाहर आपको डिफेंस का कोई क्वेश्चन आ नहीं सकता, इस चीज़ की मैं श्योरिटी दे रहा हूँ। ऐसे मैंने पीछे सात वीडियोस और बनाई हैं शाम को सात बजे, हर दिन सात बजे ही मैं अपडेट कर रहा हूँ कि एक पर्टिकुलर फिक्स टाइम रखेंगे और अपडेट कर देंगे। तो आप पिछली सारी वीडियोस देखिए, आने वाली सारी वीडियो देखिए जो कि सात बजे। पीडीएफ ज़रूर लेना क्योंकि इसका रिवीजन ज़रूरी है, हर क्वेश्चन नया होगा, इस वजह से पीडीएफ लेना ज़रूर है, ठीक है। टेलीग्राम पे मिल जाएगी। बाकी आपके लिए जो है रेज हैंड का फीचर, अनअकैडमी का पचपन परसेंट का डिस्काउंट अब आपको मिल रहा है, सिर्फ इतने रुपए में आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अनअकैडमी के इस, ठीक है, पैकेज को यूटिलाइज करिए, ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलेगी नहीं। कोड यूज करिएगा LIVEAMAN, ठीक है, लाइव अमन कोड यूज करिएगा जिससे आप एक्सेस कर सकें, ठीक है। कोड यूज करिएगा LIVEAMAN। जितने भी नए नए बैचेस हैं वो आपको प्राइस हाइक होने से पहले ज्वाइन करने, एसएससी रेलवे गोल सिलेक्ट करके कोड रहेगा ये, ठीक है। चलिए तो अब हम टॉपिक स्टार्ट करेंगे military exercise plus defence update है। सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ military exercise होगी, डिफेंस के अपडेट्स भी इसमें आपको मिल जाएंगे, है ना। चलिए एनसीईआरटी का भी वीडियो डालने वाला हूं मैं, डोंट वरी, एनसीईआरटी का भी वीडियो आने वाला है। कुछ भी जो स्पेशल है ना, जैसे कुछ बच्चों ने मेरे को बोल रखा है कि एनसीईआरटी का वीडियो डालिए सर, तो मैं कुछ स्पेसिफिक एनसीईआरटी जो है, जैसे आपका नाइन्थ और टेंथ का एक वीडियो डालूंगा, इलेवंथ और ट्वेल्थ का एक वीडियो डालूंगा जिसमें सारे क्वेश्चन होंगे, ठीक है, वो भी आपको मिल जाएगा। चलिए पहला क्वेश्चन बताइए, सुरक्षा कवच टू जो है एक ज्वाइंट एक्सरसाइज है, इंडियन आर्मी और कौन सी स्टेट पुलिस जो है करती है। ध्यान रखना ये किसी दूसरी कंट्री के बीच में नहीं होता, ये इंडियन आर्मी और हमारे ही भारत के एक राज्य के बीच में होता है, तो ये यूनिक है बहुत ज़्यादा, ठीक है। बहुत कम ऐसे एक्सरसाइज देखने को मिलती है जिसमें इंडियन आर्मी किसी स्टेट पुलिस के साथ इन्वॉल्व हो रही है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर महाराष्ट्र, ठीक है। क्या आंसर इस क्वेश्चन का? महाराष्ट्र इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। तो ये बहुत जो है यूनिक एक्सरसाइज में से एक है जिसमें इंडियन आर्मी के कुछ पर्टिकुलर फोर्सेज जैसे काउंटर टेररिज्म टास्क फोर्सेज जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं, और महाराष्ट्र की तरफ से जो है क्विक रिएक्शन टीम जो है महाराष्ट्र की वो पार्टिसिपेट करती है। ये एक तरीके से एक्सरसाइज क्यों रखी गई, क्योंकि जब जो मुंबई अटैक हुआ था उसके बाद से महाराष्ट्र में सिक्योरिटी बनाने की जरूरत पड़ी, तो इस वजह से ये जो एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर दिया गया। Let's see the next question, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, पुणे में हुई थी एक्सरसाइज, ठीक है, महाराष्ट्र में है तो डेफिनेटली पुणे में एक्सरसाइज हुई होगी। चलिए देखिए दूसरा क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है। देखो छोटी छोटी बातें जरूर ऑब्जर्व करना कि इंडियन आर्मी की तरफ से क्या, महाराष्ट्र की तरफ से क्या, कौन सी लोकेशन में, ठीक है। लेटेस्ट एक्सरसाइज है बाईस मार्च की, ध्यान रखना, क्वेश्चन आपको मिल सकता है। इंडियन एयरफोर्स जो है ना, अभी हाल फिलहाल में एक मल्टी नेशन जो है एक्सरसाइज हुई, एक्सरसाइज कोबरा वॉरियर बीस बाईस, कौन से देश में हुई थी एक्सरसाइज? इसमें इंडियन इंडियन एयरफोर्स भी की थी। वैसे आपको मैं बता दूं, Indian air force one of the third biggest air force है पूरी दुनिया में, बेस्ट अगर देखा जाए, ठीक है, तो उस पर भी क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज जो इस बार की हुई वो कहाँ पे हुई? बहुत बड़ी एक्सरसाइज होती है, बहुत बड़े पैमाने पे एक्सरसाइज होती है, यूनाइटेड किंगडम में एक्सरसाइज होती है। इसकी पूरी डिटेल जानते हैं, बहुत ज्यादा जरूरी क्वेश्चन है, ठीक है। इंडिया ने तो पार्टिसिपेट किया ही था, ठीक है, इंडिया ने इसमें पार्टिसिपेट किया था क्योंकि मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, सारे देश पार्टिसिपेट करते हैं। तो ex cobra warrior exercise location क्या थी ध्यान रखना, यूनाइटेड जो किंगडम है वहां का वेडिगन लोकेशन है, रॉयल एयरफोर्स का बेस है यहाँ पे। आपको पता ही होगा यूके की जो एयरफोर्स है उसको कहा जाता है रॉयल एयरफोर्स, ठीक है, ये भी ध्यान रखना कि यूके की एयरफोर्स को ये कहा जाता है। इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया था? इंडिया की तरफ से हमारे जो एल सी हैं, लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट तेजस जो है इसका पार्टिसिपेशन रहा था, तो उसके अलावा सी सेवनटीन एयरक्राफ्ट का पार्टिसिपेंट रहा था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है। आपको बस देखो, अब जैसे मान लो कि एक मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, उसमें बहुत सारे देश होंगे, सारे देशों के नाम तो नहीं याद करोगे, है ना, सारे देशों के नाम तो नहीं याद रखोगे। सवाल उसमें क्या आएगा कि भाई कहाँ पे हुई एक्सरसाइज और इंडिया की तरफ से क्या था, तो इंडिया की तरफ से तेजस था और इंडिया की तरफ से सी सेवनटीन ग्लोब था, ठीक है। क्वेश्चन आपको मिल सकता है। बस छोटी छोटी बातें, जो चीजें मैं आपको बता रहा हूँ कि हाँ आपको इसे याद करना है उसे याद करना, फालतू की चीजें मत याद करना। चलिए हर वीडियो में आपको सब कुछ पूरा कवरेज मिल जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा।
सात बजे बेटा उस लेवल पे पढ़ा दे रहा हूं, सिलेक्शन लेना है तो सात बजे वाली वीडियो सारी देखनी पड़ेगी, बस इतना समझ लो। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बड़ा प्यारा क्वेश्चन। इंडिया और फ्रांस के बीच में नेवल एक्सरसाइज होती है, ये इस बार ही अरेबियन सी में कंडक्ट की गई, ठीक है, कहां पे? अरेबियन सी में कंडक्ट की गई, इंडिया और फ्रांस के बीच में नेवल एक्सरसाइज होती है। इसका नाम क्या है? पहले तो बस एक्सरसाइज का नाम पता होना चाहिए, इसकी डिटेल पूरी जानेंगे। पहले ये बताओ कि अरेबियन सी में जो एक्सरसाइज हुई इंडिया और फ्रांस के बीच में, कौन सी एक्सरसाइज, बहुत फेमस एक्सरसाइज है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। चलो अगला क्वेश्चन बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है, वरुणा, ठीक है, ये इस वजह से भी प्रसिद्ध हुई थी कि वरुणा को एक बार रिपब्लिक डे में रिप्रेजेंट किया गया था, इस वजह से ये प्रसिद्ध रही। नेवल एक्सरसाइज में देखिए इंडियन नेवी का क्वेश्चन अभी लेटेस्ट करंट अफेयर है, आईएनएस विक्रांत को लॉन्च करते समय इंडियन नेवी का जो ठीक है लोगो है उसमें थोड़ा सा बदलाव लाया गया, ठीक है, दो तीन चीजों में बदलाव लाए गए इंडियन नेवी की तरफ से, तो ध्यान रखना, उसका मैं अभी अपडेट देता हूं क्लास के एंड में, ठीक है। चलिए इसके बारे में समझते हैं। जो इस बार का वरुणा एक्सरसाइज हुआ ये ट्वेंटियथ एडिशन था, पहली बात ट्वेंटियथ एडिशन, क्वेश्चन ध्यान रखना कौन सा ट्वेंटियथ एडिशन। दूसरा ये एक्सरसाइज हुई कहां पे? ये एक्सरसाइज गोवा में हुई थी, अरेबियन सी में कोई तो स्टेट होगी तो गोवा में एक्सरसाइज हुई थी। दूसरा क्वेश्चन आपको ये मिल सकता है, ठीक है। तीसरा भाई नेवी कहाँ है, तो डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा आसान होगा, है ना। क्वेश्चन आपको ये मिल सकता है कौन सी दो लोकेशन, पहला गोवा, दूसरा ट्वेंटियथ एडिशन, किसके बीच में? इंडिया और फ्रांस के बीच में। तीन सवाल याद रखने आपको। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, बाकी कहानी है, कहानी को याद करने की जरूरत पड़ती नहीं है, ठीक है। कोप साउथ बीस बाईस सारे लेटेस्ट एक्सरसाइज हैं, एयरफोर्स एक्सरसाइज है, कौन से दो देशों के बीच में बताइए, बताइए दोस्तों, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। बताइए कोप साउथ जो एक्सरसाइज है बीस बाईस की कौन से दो देशों के बीच में हुई? एयरफोर्स के जो है उसमें संबंध में देखा है तो यूएसए बांग्लादेश। देखिए वैसे ये अगर कोप साउथ है यूएसए और बांग्लादेश, और ये बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है, गलत मत करिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि ये बिल्कुल ही लेटेस्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान रखना। ये थर्टींथ एडिशन है जो कि किस वजह से होता है, क्योंकि इंडो पैसिफिक रीजन में यूएसए अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहता है, इस वजह से जो है यूएसए के जो फोर्स गार्डियन है, एयरफोर्स जो है, वो बांग्लादेश के साथ ये एक्सरसाइज करती है, ठीक है। इस एक्सरसाइज में अप्रोक्सीमेटली 300 जो है मेंबर्स इन्वॉल्व थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। लेट्स सी the next question. मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, पीडीएफ जरूर देखो यार। पीडीएफ मैं इसलिए कहता हूं, मैं आपको चाहे लंबा क्वेश्चन करा रहा हूं, इतनी बड़ी लेंथ के क्वेश्चन करा रहा हूं, ये मैं इसलिए करा रहा हूं कि आपकी इन्फॉर्मेशन स्ट्रॉन्ग हो जाए। एक बार इन्फॉर्मेशन स्ट्रॉन्ग हो जाएगी ना, पेपर में क्वेश्चन छोटा ही मिलेगा। अब जैसे ये है जॉइंट स्पेशल फोर्स एक्सरसाइज है खंजर, बहुत फेमस एक्सरसाइज है। इंडिया ये एक्सरसाइज किसके साथ करता है बताइए, पहले इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। खंजर एक्सरसाइज जो है इंडिया कौन से देश के साथ करता है, उसके बाद इसकी पूरी डिटेल जानेंगे, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर?
चलो, तो ये जो खंजर एक्सरसाइज है दोस्तों ये किर्गिस्तान और इंडिया के बीच में होती है, ठीक है। किसके बीच में? देखो जैसे इसमें किर्गिस्तान है ना, इससे जो के इसमें लिखा हुआ ना, इससे थोड़ा सा आइडिया रहता है, ठीक है, भूलोगे नहीं आप। इसमें जो के लिखा हुआ ना वर्ड, इससे थोड़ा सा आइडिया रहेगा कि भाई किर्गिस्तान। और ये स्पेशल फोर्स ट्रेनिंग स्कूल है कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश बकलो में। यहाँ पे यूएसए और इंडिया का अभी एक और लेटेस्ट एक्सरसाइज हुआ है, ठीक है, जस्ट एक या दो चार दिन पहले खत्म हुआ है वो एक्सरसाइज, ठीक है, यूएसए और इंडिया का। बकलो बहुत फेमस लोकेशन है जहां पे बहुत सारे ड्रिल्स होते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा एडिशन था, पहले तो ये ध्यान रखना कौन सा एडिशन था, ये था नाइन्थ एडिशन, ठीक है, ये नाइन्थ एडिशन था, इंपॉर्टेंट है, इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में 25 मार्च को हुआ है। स्पेशल फोर्स ट्रेनिंग स्कूल कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में। क्वेश्चन आपको इसमें मिल सकता है। बाकी देखो ना, कहानियां याद करने की जरूरत नहीं है कि भाई किस वजह से। देखो कोई military exercise हुई है, एयरफोर्स एक्सरसाइज हुई है, तो उसका कोई पर्पस रहा होगा, ठीक है, कि कन्फ्लिक्ट्स को खत्म करने के लिए, कॉम्बैट शूटिंग प्रैक्टिस करने के लिए, माउंटेन ट्रेनिंग्स के लिए, इस चीज़ को, ठीक है। चलिए तो एक और क्वेश्चन देखिए बेटा, मैं सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब पे एक ही टाइम पे क्लास लेता हूँ, वो है सात बजे wifistudy पे। उसके अलावा पूरे दिन में कोई यूट्यूब पे क्लास नहीं आती है। लेकिन ये जो क्लास आती है ये हमेशा एक नया टॉपिक होता है, हमेशा उस कंटेंट को पढ़ना है जो आपको इस क्लास में मिल रहा है, कवर कर लेना, इससे बाहर टॉपिक नहीं जाएगा। डिफेंस का कोई क्वेश्चन नहीं जाएगा। अभी तो एक्सरसाइज से स्टार्ट किया है, मैं आपको डिफेंस के बहुत सारे लेटेस्ट अपडेट कराने वाला हूं जो अभी हुए हैं लेटेस्ट में, इवन आईएनएस विक्रांत तक। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, वायु शक्ति इंडियन एयरफोर्स जो है कौन से, ये अभी एक्सरसाइज हुई थी वायु शक्ति, इंडियन एयरफोर्स ने इसे कहां पे कंडक्ट किया था, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कहां पे कंडक्ट किया था, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। चलिए तो वायु शक्ति जो कंडक्ट किया गया था जैसलमेर में कंडक्ट किया गया था। अभी लेटेस्ट का है कि मार्च में वायु शक्ति जो है कंडक्ट किया गया, ठीक है। जैसलमेर है तो पोखरान रेंज में किया गया। पोखरान समझते हैं आप, पोखरान में जो हमने पहले जो न्यूक्लियर टेस्ट किया था, ठीक है, पोखरान का बड़ा फेमस लोकेशन है, तो वहीं पे एक्सरसाइज हुई वायु शक्ति, ठीक है। देखिए आप एक चीज जानते होंगे कि इंडिया में जो डिफेंस एक्सपो है वो कहां पे होने वाला है, कमेंट करो एक बारी। डिफेंस एक्सपो कहां पे होने, मतलब हो चुका है, कहां पे हुआ इस बार का जो डिफेंस एक्सपो हुआ था वो कहां पे हुआ था, जल्दी से बताइए, बताइए एक बारी। चलिए तो ध्यान रखना इसमें एक क्वेश्चन आ सकता है कि जो हमारा डिफेंस एक्सपो इस बार का हुआ था वो कहां पे हुआ था, गांधीनगर में हुआ था, गुजरात में। शायद आपको ये भी क्वेश्चन मिल जाए क्योंकि इस दिन जिस दिन ये एक्सरसाइज हुई थी ना उसी दिन अनाउंसमेंट भी हुआ था इस चीज का, तो ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है कि ये वाला, ठीक है, कि गांधीनगर में डिफेंस एक्सपो हुआ था। लेटेस्ट क्वेश्चन है, ये आने के चांसेस है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बड़ा अच्छा क्वेश्चन।
हाल फिलहाल में कौन सा ऐसा देश है जिसने ना चार नेशन का जो है एक military exercise कंडक्ट किया, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हाँ जी, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? कौन से देश ने, चार देश हैं जिनका एक military exercise कंडक्ट किया, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? कौन सा ऐसा देश है, जल्दी से कमेंट करिएगा, आंसर क्या है। ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये वाला क्वेश्चन छोड़ना मत भाई, डिफेंस एक्सपो वाला क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपके पेपर में आना ही है, ठीक है। डिफेंस एक्सपो का क्वेश्चन याद रखना, ठीक है, लोकेशन इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो ये क्वेश्चन का आंसर है मलेशिया, ठीक है। मलेशिया ने अभी चार देशों की जो है एक पूरा मिलिट्री ड्रिल जो है होस्ट किया था। चार देश कौन कौन से, ध्यान रखना, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। ये चार देश कौन से थे? पहला था ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, दूसरा न्यूजीलैंड, तीसरा सिंगापुर और चौथा जो है आपका यूनाइटेड किंगडम। ये चार देश थे जिनके बीच में जो है ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको मिल सकता है, जॉइंट फोर्स एक्सरसाइज थी जो कि कंडक्ट की गई थी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब किस वजह से ये एक्सरसाइज की जाती है? क्योंकि इन चारों पांचों देशों के बीच में ना एक एग्रीमेंट साइन हुआ है। वो एग्रीमेंट का नाम क्या है? Five power defence arrangement. अब फाइव पावर क्या है? चार ये देश है और एक मलेशिया है, ठीक है, ध्यान रखना, चार ये देश है, एक मलेशिया है, तो इनके बीच में फाइव पावर डिफेंस अरेंजमेंट जो है साइन हुआ है। तो एफ पी डी ए का फुल फॉर्म भी आपसे पूछ सकता है और कह सकता है कि इसमें से कौन सा देश भाग नहीं है, तो पांचों देशों का याद रखना, ठीक है, इस पे क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर है। इंडियन आर्मी और एसएसबी ने हाल फिलहाल में, ठीक है, एक किरपान शक्ति नाम की एक्सरसाइज जो है कंडक्ट करी, फायर पावर एक्सरसाइज थी, और ये कौन सी स्टेट में हुई थी? इस क्वेश्चन का आंसर है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर है। बेटा ऐसे जब कंटेंट को पढ़ते हैं ना, उसमें समय लग जाता है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें होती है, लेकिन जब आप एक वीडियो कवर कर लेते हो ना, आप उस वीडियो को जो है अपनी प्लेलिस्ट में डाल दो, उसको ही रिवाइज करना, उसकी पीडीएफ रिवाइज करो। मैंने अभी तक आठवां टॉपिक है, चाहे शायद ये एट्थ टॉपिक है ये अभी तक का सात बजे की अपडेटेड सीरीज का। तो अभी नौवां टॉपिक मैं कल का जो है अभी बता देता हूँ, कल हम ब्रांड एम्बेसडर सारे खत्म करेंगे, ठीक है। जैसे अभी हाल फिलहाल में साइरस मिस्त्री का निधन हुआ, ठीक है, अभी हुआ, तो उस पर क्वेश्चन आ सकता है, तो हम अभी अपडेट कर देंगे कल की क्लास में, ठीक है। ब्रांड एम्बेसडर के क्वेश्चन तो करेंगे, बहुत सारी चीज़ें वर्ल्ड अफेयर्स में भी कवर होती है, ठीक है, तो वो भी देख लेना। चलिए, तो इंडियन आर्मी और एसएसबी का जो ये जो है फायर जो फायर पावर एक्सरसाइज है, ये कहाँ पे, तो ध्यान रखिएगा ये अभी हाल फिलहाल में कंडक्ट किया गया है दोनों देश, दोनों फोर्सेस के बीच में। आपको ना देखो, जैसे इंडियन आर्मी का बटालियन का क्वेश्चन आ सकता है और ये भी मिल सकता है कि भाई एसएसबी की तरफ से कौन थे, तो ध्यान रखना एसएसबी की तरफ से जो है 46 बटालियन के ट्रूप्स थे। इस क्वेश्चन आपको ये मिल सकता है, यहाँ पे ये क्वेश्चन आपको जो है मिल सकता है। कहाँ पे एक्सरसाइज हुई है वो मैंने आपको बता दिया है, वेस्ट बंगाल सिलीगुड़ी में, ठीक है, कहाँ पे, वेस्ट बंगाल सिलीगुड़ी में एक्सरसाइज हुई, क्वेश्चन आपको ये मिल सकता है, ठीक है। सशस्त्र सीमा बल के ऊपर क्वेश्चन आते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है ना ये ग्रुप डी में एक बारी आ गया, ठीक है, ये जो क्वेश्चन है ग्रुप डी में एक बारी आ गया। मिलान 2022 की जो एक्सरसाइज है इंडियन नेवी की मल्टीलेटरल एक्सरसाइज थी जिसमें बहुत सारे देशों ने पार्टिसिपेट किया, और ये कहां पे हुई थी, ये क्वेश्चन आ गया है ग्रुप डी में। क्वेश्चन की पूरी डिटेल जानते हैं, मे भी आपको भी मिल जाए क्वेश्चन ऐसा। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये एक्सरसाइज जो है कहां पे हुई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए एक्सरसाइज कहां पे हुई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, कमेंट करो। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इसमें थोड़ा सा समय लगाना पड़ेगा। जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा उसमें थोड़ा सा समय लगा लेंगे, कोई ज्यादा जल्दी है नहीं, ठीक है। अपना वीडियो का पर्पस टाइम ड्यूरेशन नहीं है, कंटेंट पूरा कवर होना चाहिए अच्छे तरीके से कि एक ही वीडियो उसके बाद उसे इस टॉपिक को कहीं और से पढ़ना ना पड़े। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? विशाखापट्टनम इसका आंसर है। मिलान एक्सरसाइज के बारे में जानते हैं, ठीक है। देखिए पहली बात तो ये विशाखापट्टनम में यानी कि बे ऑफ बंगाल में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया, ठीक है, जिसमें इन टोटल 26 शिप, 21 एयरक्राफ्ट और एक सबमरीन ने पार्टिसिपेट किया था। मार्च में ये एक्सरसाइज हुई थी, ठीक है। एक बहुत बड़े लेवल पे एक्सरसाइज होती है जिसमें बहुत सारे कमांडिंग ऑफिसर जो हैं अलग अलग डायमेंशन में काम करते हैं, क्योंकि देख लो आप इतना सारा जो है पार्टिसिपेंट्स हो रहा है तो ऑब्वियसली बहुत बड़ी एक्सरसाइज मानी जाती है, ठीक है। तीनों डायमेंशन में ये एक्सरसाइज होती है, तो आप इधर देख सकते हो शिप, एयरक्राफ्ट, सबमरीन सब कुछ अवेलेबल है इसमें, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट इंडियन नेवी की जो है एक्सरसाइज है, क्वेश्चन आ सकता है, ठीक। कहाँ पे हुई तो ध्यान रखना इस लोकेशन का कि भाई आपको मिल सकता है विशाखापट्टनम में, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। प्रस्थान एक्सरसाइज मुंबई में कंडक्ट की गई, ये किसके द्वारा कंडक्ट की गई थी? इंडियन फोर्सेस कौन सी हैं जिन्होंने प्रस्थान नाम की एक्सरसाइज मुंबई में कंडक्ट करी? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। डिफेंस के बहुत क्वेश्चन आते हैं भाई, कुछ ना टॉपिक फिक्स है। हम क्या कर रहे हैं, हम ना बहुत ज्यादा चीजों को ऐसा नहीं कि सब कुछ एक साथ पढ़ जाए, हम कर रहे हैं टॉपिक फिक्स कि हमने हमने सबसे पहले स्पोर्ट्स पढ़ा, पूरा स्पोर्ट्स का पूरा वीडियो बनाया, वो आपने पढ़ लिया होगा, नहीं पढ़ा तो पढ़ लेना। फिर अवार्ड्स एंड ऑनर्स का, फिर अपॉइंटमेंट का, फिर साइंस अपडेट्स का, ठीक है। ऐसे हमने रिपोर्ट एंड इंडेक्स भी खत्म कर लिया, अब ब्रांड एम्बेसडर कल खत्म करें, बुक्स एंड ऑथर खत्म कर लिया। सात बजे की पूरी सीरीज देख लो, काम आएगी बहुत ज्यादा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर कि इंडियन नेवी ने प्रस्थान नाम की एक्सरसाइज जो है कंडक्ट करवाई थी, इसके बारे में पूरा डिटेल में पढ़ते हैं। पहला प्रस्थान एक्सरसाइज जो है मुंबई में हुई, ठीक है, मार्च के समय में मुंबई में एक्सरसाइज हुई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको मिल सकता है, ठीक है। और इसमें जो है ना ओएनजीसी आपने सुना है, ठीक है, ओएनजीसी सुना है, ओएनजीसी ने भी पार्टिसिपेट किया था इसमें, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा पीएसयू है जिसने प्रस्थान नाम की एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया था, ठीक है, तो आपको ये क्वेश्चन मिल सकता है, ठीक है। ओएनजीसी जो है उसके नियर ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई थी, तो ओएनजीसी का पार्टिसिपेंट इसमें था, प्रस्थान एक्सरसाइज में मुंबई में हुई थी, इंडियन नेवी का एक्सरसाइज था। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए नेवी नेवी का फ्लैग चेंज किया गया, उसका क्वेश्चन मैं कराऊंगा अभी, अभी लेटेस्ट ही तो हुआ है, ठीक है, वर्ल्ड अफेयर्स में डाल दूंगा, ठीक है। एट्थ एडिशन हुआ, ठीक है, नेट प्लोरेक्स का एट्थ एडिशन, वैसे इसमें लिखा भी है रोमन वैल्यू में कि एट्थ एडिशन हुआ। ये एक two days national level pollution response exercise है, ये कहाँ पे हुई, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। मे भी आपसे आपसे ये भी पूछ सकता है नेट पोलरेक्स का मतलब क्या है। ये एक national level pollution response exercise है जो कि कौन सी स्टेट में हुई थी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है ये एक्सरसाइज जो है गोवा में हुई। इसके ऊपर डिटेल में जानते हैं क्योंकि क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, ठीक है। पहली बात तो ये एक्सरसाइज नेवी ने कंडक्ट कराई, क्यों? क्योंकि इसमें जो जैसे जो हमारे मरीन लोकेशंस है ना, वहां पे अगर ऑयल स्पिल हो जाता है ना, उससे पॉल्यूशन हो जाता है, ठीक है। तो उस ऑयल स्पिल को खत्म करने के लिए जो है national oil spill disaster contingency plan जो है बनाया गया, उसके तहत ये एक्सरसाइज की गई। इसका एट्थ एडिशन था, ठीक है, जिसमें 85 पार्टिसिपेंट थे। बहुत सारी एजेंसीज इसमें जो है इन्वॉल्व हुई थी। क्वेश्चन आपको इस पे मिल सकता है। इवन श्रीलंका और बांग्लादेश की जो कोस्ट गार्ड हैं वो भी इस एक्सरसाइज में इन्वॉल्व थी, क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखना इसके बारे में कि इसका कौन सा एडिशन हुआ था। इसका जो है एट्थ एडिशन हुआ था। आप इधर देख सकते हो इस इमेज में, ये अलग अलग देश के पार्टिसिपेंट हैं, ये अलग अलग देश की कोस्ट गार्ड फोर्सेस जो हैं, अलग अलग देश की नेवी फोर्सेस जो हैं, इन्होंने इंडियन ओशियन में जो है इस चीज पे काम किया था, ठीक है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, बड़ा एक्सरसाइज हुआ ये, ठीक है। डिफेंडर यूरो 2022 और स्विफ्ट रिस्पॉन्स 2022, ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा एक्सरसाइज कंडक्ट की गई? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। जब हम पढ़ते हैं आसान चीजें, स्टैटिक जी के जैसी चीजें इतनी आसान लगती है, फिर अच्छा भी फील होता है कि यार आता है आता है। बेटा जब आप मुश्किल चीजें पढ़ते हो ना, तब आपको एक बार को लगता है ऐसा कि यार कितना सिर दर्द हो रहा है। मैं आपको बताऊं, ये टॉपिक आपको अगर आते होंगे ना, आपके पास एडवांटेज है, और किसी के पास एडवांटेज नहीं होगी इतनी जितना आपको आता होगा पेपर में, ठीक है। सिलेक्शन उसमें नहीं होता जो सबको आता है, सिलेक्शन उसमें होता है जो सिर्फ आपको आता है या फिर कुछ ही बच्चों को आता है। हमें सिलेक्शन लेना है, अपीयर थोड़ी होना है पेपर में, समझ रहे हो? इस वजह से वो टॉपिक कर लो, ठीक है, जो टॉपिक आपके लिए डिफिकल्ट हैं, आसान लगेंगे एक एक वीडियो देखने के बाद, आसान लगेंगे रिवीजन करने के बाद। पीडीएफ की दो चीजें करनी है, एक बार वीडियो देखनी है, दूसरी बार पीडीएफ देखनी है, बस, ठीक है, अपने आप हो जाएगा कवर। चलिए, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? नाटो। ये मैं इसलिए करा रहा हूं क्योंकि रशिया और यूक्रेन की वॉर का सबसे बड़ा मुद्दा नाटो ही रहा, ठीक है। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन जिसके हेडक्वार्टर ब्रुसेल बेल्जियम में है, तो उसका ये डिफेंडर यूरो एक्सरसाइज है और स्विफ्ट रिस्पॉन्स एक्सरसाइज है जो नाटो जो है कंडक्ट करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसका सिंबल है ये, ठीक है, ये सिंबल है नाटो की इस एक्सरसाइज का। क्वेश्चन आपको इस पे मिल सकता है कि ये एक्सरसाइज किसके अलायंस से होती है, तो यूएसए और नाटो के अलायंस ये एक्सरसाइज को कंडक्ट करते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है, इस, इस टाइप का क्वेश्चन आपको डायरेक्टली मिल सकता है कि कौन से पार्टिसिपेंट होते हैं इसमें, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इसमें पूरा यूरोप ही पार्टिसिपेट करता है। अब इसमें मैं बताऊंगा नहीं कौन कौन सा देश, क्योंकि यार यूरोप सारा ही होता है। पोलैंड के जो है Lithuania, Latvia, German, Dutch, check Republic, almost पूरा यूरोप जो है इसमें पार्टिसिपेट करता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, एक्स धर्म गार्डियन 2022 ये एक्सरसाइज जो है दोस्तों कौन से देश के बीच में होती है, इंडिया और कौन से देश के बीच में एक्सरसाइज होती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अभी जैसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया इन्वॉल्व है और कौन सा देश है बताइए। एक्स धर्मा गार्डियन 2022 एक्सरसाइज जो है इंडिया और किसके बीच में, बड़ी एक्सरसाइज है। कल ब्रांड एम्बेसडर कवर करेंगे ना तो यार ब्रांड एम्बेसडर के क्वेश्चन ज्यादा मिल जाते हैं, है ना, तो हम ब्रांड एम्बेसडर का क्वेश्चन कवर कर लेंगे। टॉपिक आप कमेंट बॉक्स पे डालते रहे, आप जो बच्चे टॉपिक बता रहे हैं ना मैं वही कवर करा रहा हूँ, आप कमेंट बॉक्स पे डाल दो, आपको परसों वो मिल जाएगा जो आपने आज लिखा हो कमेंट बॉक्स में, ठीक है, ध्यान रखना। बाकी आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना सो that कि आपको पीडीएफ मिले। आंसर इस क्वेश्चन का जापान, इंपॉर्टेंट है एक्सरसाइज, ठीक है। देखिए आज के समय में ना इंडिया जापान के पास ऐसी आर्मी तो नहीं है जो बिल्कुल जो है इन जो एक्सरसाइज सारी कंडक्ट कर सके, क्योंकि जापान को जो है रिस्ट्रिक्शन है बहुत सारी चीज़ों की, क्योंकि जापान ने वर्ल्ड वॉर के समय बहुत कुछ किया खतरनाक, ठीक है। लेकिन फिर भी जापान जो अपने जो सेल्फ डिफेंस फोर्सेस है, क्योंकि जापान की प्रॉपर आर्मी नहीं है, जापान की स्टैंडिंग आर्मी नहीं है, जापान का एक सेल्फ डिफेंस फोर्स है जो कि पार्टिसिपेट करता है इसमें, ठीक है, ध्यान रखना। क्वेश्चन आपको मिल सकता है जापान की तरफ से Japanese ground self defence force जो है इसने पार्टिसिपेट किया था, ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है, क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? वर्ल्ड लार्जेस्ट साइबर एक्सरसाइज जिसका नाम लोक शील्ड है, ये कौन से देश ने होस्ट करी, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा, कमेंट करिएगा। चल जैसे अभी ये क्वेश्चन है कि अगर मैं बात करूं दुनिया का सबसे बड़ा साइबर एक्सरसाइज है साइबर क्राइम को रोकने के लिए लोक शील्ड 2022, ये दुनिया का सबसे बड़ा, इसमें बहुत सारे देशों ने पार्टिसिपेट किया और ये एक्सरसाइज किस देश ने कंडक्ट करवाई थी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर है एस्टोनिया। एस्टोनिया के द्वारा जो है ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराएगी, पूरा डिटेल जानते हैं इसके बारे में क्योंकि क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है। ये जो पूरी एक्सरसाइज हुई थी ना, इसमें पार्टिसिपेंट जो थे ना उनको प्राइस था, तो सबसे बेहतर पार्टिसिपेंट थे फिनलैंड। फिनलैंड की टीम ने लार्जेस्ट जो है इसमें पार्टिसिपेंट किया और सबसे आगे जो है फिनलैंड की टीम रही। ध्यान रखना, पहला क्वेश्चन ये है, ठीक है। और ये एक्सरसाइज जो है एस्टोनिया और जॉर्जियन इन दोनों के द्वारा जो है कंडक्ट करवाई और उसमें ये जो है फर्स्ट, सेकंड और थर्ड भी आए थे। क्वेश्चन आपको इस पे भी मिल सकता है। लोकशील्ड एक्सरसाइज थी, क्वेश्चन आपको मिलने के चांसेस है। टॉप पे कौन सा देश रहा था? फिनलैंड रहा था, ये क्वेश्चन ध्यान रखना, ठीक है। टॉप पे कौन सा देश रहा था? फिनलैंड रहा था, ये क्वेश्चन ध्यान रखना, ये क्वेश्चन आने के चांसेस है। कहां पे हुई एक्सरसाइज? एस्टोनिया में हुई थी, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। एक और क्वेश्चन देखिए, वज्र प्रहार, इजी क्वेश्चन, ठीक है। हाँ जी बताइए, वज्र प्रहार military exercise कौन से देश के बीच में होती है? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए कहां पे हुई थी एक्सरसाइज? बड़ा आसान है क्वेश्चन, वज्र प्रहार तो आसान है क्वेश्चन। अभी आपकी और वीडियोस आना स्टार्ट हो जाएंगी, पहले हम ये टॉपिक कवर करेंगे। सुबह करंट अफेयर चलता वर्ल्ड अफेयर्स का, वो देख लिया करो, ये टॉपिक देख लो। कोई कहेगा सर हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी चल रहा, सब चलेगा। सात बजे आपका एक से बढ़कर एक टॉपिक आएगा धीरे धीरे, ठीक है। जो कवरेज करनी है वो मैं आपकी करा के रहूंगा। आपका इस महीने में पूरा कवरेज है यूट्यूब की सात बजे वाली वीडियो से, बहुत कुछ, ठीक है। बाकी आप एक प्लस का कोर्स जरूर लीजिए, अमन इलेवन या LIVEAMAN कोड यूज करके आपको फायदा होगा। वज्र प्रहार इंडिया कंडक्ट करता है, ये बहुत ही कॉमन एक्सरसाइज है, इसलिए मैं आपको सिर्फ सिंपल सवाल बता रहा हूं इसका। नाटो ने हाल फिलहाल में ना विंटर कैंप एक्सरसाइज कंडक्ट करी थी यूरोप के कौन से देश में? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। नाटो ने हाल फिलहाल में विंटर कैंप एक्सरसाइज कंडक्ट कराई थी यूरोप के कौन से देश में? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है एस्टोनिया। अब ये एस्टोनिया, अभी हमने एक तो लोकशील्ड एक्सरसाइज सुन लिया, एस्टोनिया का क्वेश्चन आ सकता है, और एक ये विंटर कैंप एक्सरसाइज भी जो है एस्टोनिया में ही की गई। इसमें जो है चौदह सौ नाटो के सोल्जर्स है जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। बस लोकेश दो चीजें याद रखो इसमें कि भाई पहला तो ये एस्टोनिया में हुई, दूसरा कितने पार्टिसिपेंट थे, चौदह सौ नाटो के सोल्जर जो है इसमें पार्टिसिपेट किए थे, क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। military exercise धर्म गार्डियन बीस बाईस इंडिया और कौन से देश के बीच में हुई? वैसे अभी हमने ये क्वेश्चन एक किया है ना, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। ये हमने किया है अभी जापान और इंडिया के बीच में हुई थी, ये क्वेश्चन करा दिया मैंने। चलिए बताइए, maritime partnership exercise military exercise है कौन से दो देशों के बीच में? इंडिया ने ये एक्सरसाइज किसके साथ कंडक्ट करी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा। इंडिया की ये एक्सरसाइज किसके साथ हुई थी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से कमेंट करिए। अच्छा क्वेश्चन है, है ना। Maritime partnership exercise in the military exercise, जो कि ये मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज है, इंडिया ने किस देश के साथ कंडक्ट करी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा।
पिछले सारे जो वीडियो अपडेट्स हैं ना उन सभी का मैंने जो है ना प्लेलिस्ट भी बना के डाल दिया है। मैं ये वीडियो सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूँ जिनको सिर्फ और सिर्फ स्कोर 15 नहीं लाना, वो 25 पर जाना चाहते हैं, 25 में से 25 में भी लाना चाहते हैं। उन बच्चों के लिए वीडियोस आ रही हैं, आप इन वीडियोस को देख के अपने स्कोर को एकदम इंक्रीज कर सकते हो। मैं आपको अभी बता रहा हूँ, 7 बजे की कोई वीडियो मत छोड़ो, अपने आप इंक्रीज हो जाएगा स्कोर। आंसर है इस क्वेश्चन का जापान, ठीक है, ध्यान रखना ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज जो है ये जापान और बहुत सारे देश है, देखो इसमें ना क्वाड कंट्रीज जो है ना वो सारी पार्टिसिपेट करती हैं, ठीक है, है ना। इसमें जापान, रॉयल ऑस्ट्रेलिया नेवी, ये सारे जो है पार्टिसिपेट करते हैं। क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। Indo Corpart very important, Corpart exercise one of the biggest exercise है इंडिया और कौन से देश के बीच में, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन सा इसमें से आंसर सही होगा। कोरपार्ट एक्सरसाइज क्वेश्चन आया हुआ है इस पे, चलिए बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। कोरपार्ट एक्सरसाइज पे क्वेश्चन आ सकता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? आंसर इस क्वेश्चन का इंडा, इंडिया और इंडोनेशिया। अब इसमें कोई ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन है नहीं, आईएनडी से इंडिया है और आईएनडीओ से इंडोनेशिया है, ठीक है, तो इसलिए ये क्वेश्चन बड़ा आसान है, इसकी थोड़ी सी डिटेल जान लेते हैं। ये क्वेश्चन आपको वैसे इस पे मिल सकता है। इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में एक्सरसाइज हुई थी, ठीक है, जिसमें इंडिया की तरफ से जो है आईएनएस करमुख इसने पार्टिसिपेट किया था। क्वेश्चन आपको ये मिल सकता है, ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है कि इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया। मे बी एडिशन आपसे पूछा रहा है कि भाई कोर पार्ट का जो एडिशन था इस बार का कौन सा एडिशन था, तो थर्टी एट्थ एडिशन था, ये भी क्वेश्चन आपको मिल सकता है। कौन सा एडिशन? थर्टी एट्थ एडिशन था। डेट मत याद रखना, डेट कोई नहीं पूछता आज के समय में, डेट का क्वेश्चन नहीं आएगा। या तो ये आएगा कि इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया, ठीक है, या तो आपको ये मिलेगा कि एडिशन कौन सा था, ठीक है, या फिर आपको ये मिलेगा लोकेशन कौन सी थी। तो ये अंडमान निकोबार की लोकेशन है, उस कमांड लोकेशन में जो है इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया, तो ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, थोड़े क्वेश्चन लंबे हैं बट डोंट वरी, ये क्वेश्चन लंबे जो है ना ज़्यादा इंफॉर्मेटिव हैं, ज़्यादा फायदा होगा पेपर में। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बीस बाईस मरीन सिक्योरिटी बेल्ट एक्सरसाइज है, ये इंडियन ओशियन में कौन से देशों के बीच में हुई, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। कौन सी, मतलब ये जो marine security belt exercise हुई इसमें कौन कौन से देश इन्वॉल्व थे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलो थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है, ध्यान रखना, रशिया, चाइना और ईरान, मुश्किल है क्वेश्चन, ठीक है। मरीन सिक्योरिटी बेल्ट एक्सरसाइज जो है रशिया, चाइना और ईरान तीन देश इन्वॉल्व थे, पूरी डिटेल जानते हैं क्योंकि क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, ठीक है।
इसमें कौन से तीन देश? रशिया, चाइना, ईरान, पहला इंपॉर्टेंट चीज। दूसरा, ये इंडियन ओशियन में एक्सरसाइज हुई थी, ठीक है, कहां पे हुई थी एक्सरसाइज? इंडियन ओशियन में ये एक्सरसाइज हुई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है डायरेक्टली आपको ये क्वेश्चन मिल सकता है। बाकी पार्टिसिपेट, क्योंकि इंडिया ने पार्टिसिपेट नहीं किया तो कोई क्वेश्चन आएगा नहीं कि किस किस का इन्वॉल्वमेंट था, कौन कौन से आईएनएस आए, ठीक है। बस इतना याद रखो, तीन देश कौन से हैं, मैरीन कौन सी एक्सरसाइज है, कहां पे हुई, ये तीन चीजें आपको याद रखनी है इस क्वेश्चन से संबंधित। एक और क्वेश्चन देखिए बेटा, ध्यान रखना एक चीज को, अभी हमने पढ़ा आईएनडी, ठीक है, आईएनडी इंडो कोरपाट, वो अलग था और ये अलग है। कोरपाट की ये वाली एक्सरसाइज ज्यादा बड़ी होती है, ठीक है, ध्यान रखना। जो अभी हमने एक कोरपाट का क्वेश्चन किया था वो अलग था, ये वाला क्वेश्चन अलग है, दोनों समझ लेते हैं, ठीक है। फोर्थ एडिशन कोरपाट एक्सरसाइज का जो है कहां पे, बांग्लादेश में हुआ, ध्यान रखना, ये अलग है। कोरपाट के बारे में पूरा याद रखना, ठीक है। फोर्थ एडिशन है जिसमें इंडियन नेवी और बांग्लादेश नेवी ने कॉर्पोरेट किया। आपने जो अभी पढ़ा था ना वो इंडोनेशिया का अलग था, ठीक है, है ना, अलग था वो क्वेश्चन, और ये अभी अलग है। कोरपाट और उसमें क्वेश्चन में फर्क होगा, ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है, इस एक्सरसाइज में जो है ना नेवी इन्वॉल्व होती है, दोनों तरफ से नेवी इन्वॉल्व होती है, और इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री जो है ना वहां पे ये जो है इस एक्सरसाइज को किया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन आपको ये मिल सकता है। Let's see the next question. इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, बताइए पश्चिम लहर 2022 ये जो कंडक्ट की गई थी नेवी एक्सरसाइज किसके द्वारा, कौन से देश ने ये पश्चिम लहर नाम की जो है नेवी एक्सरसाइज कंडक्ट करी थी? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करेगा, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इंडिया इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। पश्चिम लहर किसके बीच में, मतलब ये इंडिया ने कंडक्ट करी, मे बी आपको क्वेश्चन से, क्योंकि यार जब इंडिया कोई एक्सरसाइज कंडक्ट करता है ना तो वो इंपॉर्टेंट हो जाती है। 20 दिन की एक्सरसाइज थी जिसमें आपको ये क्वेश्चन मिल सकता है। देखो इसमें कंसेप्ट को समझना, आपको रट्टा नहीं मारना। इसमें क्वेश्चन आपको कैसे मिलेगा कि भाई पश्चिम लहर एक्सरसाइज है तो इंडिया की नेवी की कौन सी कमांड ने इसमें पार्टिसिपेट किया, तो पश्चिम लहर है तो इसमें नेवल, वेस्टर्न नेवल कमांड के द्वारा इसमें पार्टिसिपेट किया गया, क्वेश्चन आपको ये मिल सकता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपको ये मिलेगा, ठीक है। और बाकी कोई क्वेश्चन इसमें मिलने लायक है नहीं, लेकिन हाँ ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, मैं ना आपको वो चीजें बता रहा हूँ, अगर पेपर में क्वेश्चन आता है डिफेंस का, वो किस पोर्शन से आपको मिलने वाला है, ठीक है, सारी इंफॉर्मेशन याद करोगे। देखो आपका ना दिमाग इतू सा है और उसमें ना सब कुछ नहीं डाला जा सकता, काम की चीजें डालो तब ज्यादा फायदा होगा। हम जो टॉपिक वाइज चीजों को कर रहे हैं ना, उसका पर्पस यही है कि हमें ना सारा करंट अफेयर नहीं पढ़ना है, हमने टॉपिक उठाना, उस टॉपिक का कोई पर्टिकुलर टॉपिक खत्म करना है कि हाँ यार ये करंट अफेयर हमारा इधर खत्म हो गया, डिफेंस का खत्म हो गया, साइंस का खत्म हो गया, बुक्स एंड ऑथर कर लिए, ऐसे करेंगे इस तरीके से, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडियन एयरफोर्स और कौन से देश के बीच में ब्रिज एक्सरसाइज जो है होती है। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत प्रसिद्ध भी है ये क्वेश्चन, आता होगा सभी को। इंडियन एयरफोर्स और कौन सा देश, तो ध्यान रखिएगा इंडियन एयरफोर्स और ओमान एयरफोर्स के बीच में एक्सरसाइज हुई। एडिशन पे क्वेश्चन आने के चांसेस हैं इसके, ठीक है। तो ये कौन सा एडिशन हुआ, सिक्स्थ एडिशन था इंडियन ओमान का, ये सिक्स्थ एडिशन था। क्योंकि ये बहुत ज्यादा फेमस एक्सरसाइज है तो ये कहां पे हुई एक्सरसाइज, ध्यान रखना एयरफोर्स स्टेशन जोधपुर में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया, ठीक है। कहां पे, एयरफोर्स स्टेशन जोधपुर में इसे कंडक्ट किया गया। इंडिया की तरफ से जो है पूरी एयरफोर्स ने पार्टिसिपेट किया था, जो जो पार्टिसिपेंट थे, ठीक है। और ओमान की तरफ से royal air force of Oman जो है रैफो नाम से इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है इसके एडिशन पे क्वेश्चन, इसकी लोकेशन पे क्वेश्चन ज्यादा देखने को मिलेगा, ये क्वेश्चन ज्यादा याद रखिए, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा बेटा, पूरी एक क्वेश्चन पूरे करेंगे क्योंकि ना हमें ना एक ही वीडियो बनानी है किसी एक टॉपिक की। आप चाहे उसको कॉपी करके रख लो कहीं पे या फिर पीडीएफ डाउनलोड कर ले, टेलीग्राम पे पीडीएफ डालता हूं मैं, ठीक है। मैंने अभी बताया मिलान पूरी दुनिया की, पूरी दुनिया की सबसे बड़ी मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है, ठीक है, है ना। और इंडिया ने होस्ट करी थी एक्सरसाइज। अभी मैंने क्वेश्चन पूछा, इसका आंसर क्या है, ठीक है, विशाखापट्टनम है। क्वेश्चन मैंने आपको इसका डिटेल पूरा बता दिया है, ठीक है, विशाखापट्टनम। अच्छा, इसमें ना एक छोटा सा क्वेश्चन मिल सकता है। एक बार ना एक क्वेश्चन आया था स्टैटिक जीके में कि भाई सिटी ऑफ डेस्टिनी किसे कहा जाता है, ठीक है, सिटी ऑफ डेस्टिनी किसे कहा जाता है। बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन नहीं कर पाए थे, ठीक है, प्रैक्टिस सेट की बात कर रहा हूँ, प्रैक्टिस सेट में डला हुआ था। तो ध्यान रखना सिटी ऑफ डेस्टिनी विशाखापट्टनम को कहा जाता है, लोग महाराष्ट्र लगा के आ जाते हैं, ठीक है, क्या विशाखापट्टनम को कहा जाता है, लोग महाराष्ट्र लगा के आ जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है, ठीक है, ये याद रखना। बाकी मैं इंफॉर्मेशन इसकी पूरी पहले दे चुका हूं। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर है multilateral military exercise gold response 2022 कौन से देश ने करवाई है एक्सरसाइज, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन है कोल्ड रिस्पॉन्स एक्सरसाइज कौन से देश है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। <laughs> मुझे आज एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था, हाँ बिल्कुल राकेश आ सकता है। देखो यार ये टॉपिक ही ऐसा हॉट टॉपिक है जिसमें से क्वेश्चन आना है, मैं टॉपिक ही वही उठा रहा हूँ जो जिसमें क्वेश्चन आ ही रहे हैं यार, ठीक है, तो हम उन्हीं टॉपिक को तो कवर कर रहे हैं।
ठीक है, क्वेश्चन ज़्यादा है इसके, ठीक है, लेकिन हाँ थोड़ा जल्दी जल्दी करेंगे। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, एक घंटे से ज़्यादा की वीडियो है ये आज की। ज़्यादातर मेरी वीडियो सारी एक घंटे से ज़्यादा की ड्यूरेशन की जा रही है, टॉपिक क्योंकि इंपॉर्टेंट है, बड़े टॉपिक हैं। नॉर्वे इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, कि भाई कोल्ड रेस्पॉन्स जो है, देखो नॉर्वे वन ऑफ द ऐसा कंट्री है जहां पे जो है ठंडा इलाका रहता है, कोल्ड रेस्पॉन्स मिलिट्री जो है स्टे कर पाए कोल्ड लोकेशन पे, इसलिए ये एक्सरसाइज की जाती है प्रैक्टिस के रूप में कंडक्ट करने के लिए। तो ये एक्सरसाइज जो है नॉर्वे कंडक्ट कराता है, जिसमें बहुत सारे सोल्जर्स आए होंगे। हमें बस इतना याद रखना है कि नॉर्वे में कंडक्ट की गई नॉर्वे military exercise, ठीक है, इससे ज़्यादा इसमें करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ज़्यादा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। स्लिनेक्स एक्सरसाइज जो है इंडिया और श्रीलंका की एक्सरसाइज है, नाम से ही पता चलता है। ये कौन सी लोकेशन में हुई एक्सरसाइज, जल्दी से ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, इंडिया जहां पे इन्वॉल्व है वो क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, स्लिनेक्स है तो आंसर विशाखापट्टनम, और इसके एडिशन पे भी क्वेश्चन आएगा, ठीक है। ये जो अभी 20-22 का एडिशन हुआ ना, ये नाइन्थ एडिशन हुआ है स्लिनेक्स का, ठीक है। कौन सी लोकेशन है? विशाखापट्टनम में ये जो है हुआ था। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आने के चांसेस हैं, ठीक है। अब कोई कहेगा सर पिछले एडिशन भी याद करने पड़ेंगे क्या? आप ध्यान रखना कोई भी बच्चा पिछला एडिशन ना पढ़े कि सबसे पहला एडिशन कब हुआ था, ये बहुत ज़्यादा हाई इंफॉर्मेशन होती है, ये क्वेश्चन अब नहीं आता, और अगर आता भी है तो ये central arm police force CAP के एग्जाम में आता है, उसके अलावा किसी और एग्जाम में नहीं आता। एसएससी रेलवे कभी ये क्वेश्चन नहीं पूछता कि सबसे पहला एडिशन कब हुआ था, वो सिर्फ यही पूछता है कि लेटेस्ट एडिशन कहाँ पे हुआ और किस कौन सा एडिशन था और कौन से दो देशों में। ये तीन क्वेश्चन आपको मिलते हैं एसएससी रेलवे में ज्यादातर, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, खान क्वेस्ट 2022, ठीक है, इंडिया और कौन से देश के बीच में एक्सरसाइज होती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या, कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। अच्छा, तो इस क्वेश्चन का आंसर है खान क्वेस्ट एक्सरसाइज जो है ये इंडिया और मंगोलिया के बीच में होती है। पूरा डिटेल जाने क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। पीस कीपिंग एक्सरसाइज है, ठीक है, जो कि इंडिया और मंगोलिया के बीच में होती है। हाल फिलहाल में ये जो एक्सरसाइज की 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 गई थी इसमें 16 देश जो है इसमें पार्टिसिपेट किए थे, सिर्फ इंडिया और मंगोलिया नहीं पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। इंडिया की तरफ से जो पार्टिसिपेंट थे वो थे लद्दाख स्कोट। क्वेश्चन आपको ये मिल सकता है कि देखो जहां पे एक स्पेसिफिक लिखा हो कि भाई इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया, ठीक है, इस एक्सरसाइज में तो लद्दाख स्कोट ने पार्टिसिपेट किया, तो क्वेश्चन आपको इस पे आने के चांसेस हैं, ठीक है, इस पे क्वेश्चन आने के चांसेस है कि इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। और ये एक्सरसाइज हुई कहाँ पे थी? ये मंगोलिया में ही हुई थी, ठीक है। उलबतर लोकेशन बड़ी फेमस है, वहां पे ही ये एक्सरसाइज की गई थी। क्वेश्चन आएगा यहाँ से। चलिए एक और क्वेश्चन है बेटा, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना सो that आपको इसका पीडीएफ जरूर मिले, ठीक है। पीडीएफ भी बहुत जरूरी रिवाइज करने के लिए। मैं आपको एनोमेटेड पीडीएफ दे रहा हूं जिसमें मैं मार्क जो है ना वही आपको दे रहा हूं कि मार्क वाला ही कि आपको यही याद करना, फालतू चीजें मत करेगा, है ना।
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा। इंडियन आर्मी ने हाल फिलहाल में पार्टिसिपेट किया जॉइंट military exercise लमतिया। ये लमातिया एक्सरसाइज जो है दोस्तों, ये एक्सरसाइज नाइन्थ एडिशन था कौन से देश में, ठीक है, कौन से देश में एक्सरसाइज हुआ? इंडिया की आर्मी यहाँ पे विजिट की थी इस देश में। चलिए बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, ठीक है, बड़ा आसान क्वेश्चन है, आया हुआ आपको। सी है इस क्वेश्चन का आंसर क्या, या कुछ और आंसर होगा? आंसर इस क्वेश्चन का सी है सेचल। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, ठीक है, कि भाई ये जो जॉइंट military exercise है ये इंडियन आर्मी और सेचल के बीच में जो है ये एक्सरसाइज होती है। ये क्योंकि लोकेशन सेचल की लोकेशन थी तो इंडियन आर्मी ने यहाँ पे जो है विजिट किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है, बस इतना ही याद रखिए, उससे ज्यादा आपको इस पे क्वेश्चन नहीं मिलेगा, ठीक है। बस ध्यान रखना इंडिया और सेचल लोकेशन जो है इनके बीच में ये एक्सरसाइज होती है। और इस बार की एक्सरसाइज नाइन्थ एडिशन था। कौन सा एडिशन था? नाइन्थ एडिशन था। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर है वोस्तोक, हंड्रेड परसेंट आता है क्वेश्चन। ये मतलब बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज, आप इंपॉर्टेंट क्यों है वो आप इसके आंसर से समझ जाएंगे क्यों मैं कह रहा हूं कि एक्सरसाइज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन है इसमें। वोस्तोक बीस बाईस जो है एक्सरसाइज military exercise कहां पे हुई थी, बताइए आंसर क्या है। देखो कारण क्या है इसका, क्योंकि ये एक्सरसाइज रशिया में कंडक्ट की गई, रशिया इस एक्सरसाइज में इन्वॉल्व रहता है ना, तो ये क्वेश्चन इसमें आपको मिल सकता है। और क्योंकि इंडियन आर्मी भी इसमें इन्वॉल्व होती है तो क्वेश्चन आपको मिल सकता है कि इंडियन आर्मी की तरफ से वोस्तोक में कौन पार्टिसिपेट किया था, तो गोरखा राइफल्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। किसने पार्टिसिपेट किया? गोरखा राइफल्स ने वोस्तोक बीस बाईस में पार्टिसिपेट किया। एक ग्राउंड लेवल एक्सरसाइज है जो कि रशिया में कंडक्ट कराई गई थी। इवन ध्यान रखना ये एक ऐसी एक्सरसाइज है जिसमें तीन देश पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। यूनाइटेड नेशन इस चीज को पसंद नहीं करता कि रशिया जो है अटैक पे अटैक किए जा रहा है यूक्रेन, और इंडिया और चाइना जो है रशिया के साथ एक्सरसाइज किए जा रहे हैं, ठीक है। तो इसमें चाइना भी पार्टिसिपेट करता है, ठीक है, ध्यान रखना, इसमें चाइना भी पार्टिसिपेट करता है, इसमें रशिया का पार्टिसिपेशन होता है और इंडिया भी पार्टिसिपेट करता है। तीन देश इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। इंडिया की तरफ से गोरखा राइफल ने पार्टिसिपेट किया था। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। अभी ये स्टार्ट हो चुकी है एक्सरसाइज, ठीक है, अभी स्टार्ट हुई है ये, बिल्कुल ये समझ लो कि तीन दिन पहले का करंट अफेयर है जो मैं आपको ये कर रहा हूं। इंडिया और चाइना रशिया में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो इस वजह से यूनाइटेड नेशन भी परेशान है कि इंडिया और चाइना कैसे एक्सरसाइज कर रहे हैं रशिया के साथ, जब पूरा दुनिया जो है रशिया के अगेंस्ट है। तो ये लेटेस्ट एक्सरसाइज है, एक सितंबर और सात सितंबर के बीच में एक्सरसाइज हो रही है, चल रही है एक्सरसाइज, ये अभी खत्म भी नहीं हुई है, ठीक है, समझना, ध्यान रखना चीजों को, लेटेस्ट करंट अफेयर आ सकता है। चलिए मैंने वर्ल्ड अफेयर्स पे भी इसे कवर कराया था क्वेश्चन को। अभी इंडिया और बांग्लादेश के बीच में एक्सरसाइज कंडक्ट की गई, ठीक है, जशोर मिलिट्री स्टेशन में, इसका नाम क्या है? इंडिया और बांग्लादेश की एक्सरसाइज जो है ये कहाँ पे कंडक्ट की गई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? मतलब एक्सरसाइज का नाम पूछा गया, बांग्लादेश में कंडक्ट की गई एक्सरसाइज का नाम क्या है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, संप्रति एक्सरसाइज क्वेश्चन अच्छा है, ये आ सकता है। एक्सरसाइज संप्रति जो है बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है और इंडो और बांग्लादेश के, इंडिया और बांग्लादेश के बीच में ये एक्सरसाइज जो है कंडक्ट की जाती है। डायरेक्ट क्वेश्चन आपको ये मिल सकता है, ठीक है, क्वेश्चन आपको ये मिल सकता है, अच्छा क्वेश्चन आ सकता है। सिर्फ सिर्फ इतना ही पूछेगा कि ये एक्सरसाइज कहाँ पे हुई, बांग्लादेश में हुई, ठीक है, और इस एक्सरसाइज में कौन कौन से दो देश होते हैं, तो इंडिया और बांग्लादेश इसमें जो है पार्टिसिपेट करते हैं। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है वैसे ये, ठीक है। चलिए यूएसए और फिलीपींस का ये एक्सरसाइज है, सिर्फ इतना ही याद रखो नाम, यूएसए और फिलीपींस का, तो हमें ज़्यादा लेने की जरूरत है नहीं है क्वेश्चन को सीरियस, लेकिन हाँ एक्सरसाइज कम्बोडो कौन से दो देशों के बीच में, यूएस और फिलीपींस के बीच में होती है। बाकी इंफॉर्मेशन जो है आपको जो है ज़्यादा इतना ध्यान रखना नहीं है, ठीक है, बस इतना याद रखो। एक्स विनबैक्स एक्सरसाइज, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया इन्वॉल्व है। बताइए इंडिया और कौन से देश के बीच में एक्सरसाइज, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। सारा टॉपिक कवर करा दूंगा, don't worry, A to Z topic cover होगा। जब एक वीडियो बन गई ना तो बस उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है, चाहे कितनी लंबी ड्यूरेशन चली जाए। सारी वीडियोस में एक वैल्यूएबल नंबर है कि आपको अगर ये वीडियो देख लिया आपके दो नंबर पक्के, आपने मेरी और वीडियोस देख ली, ऐसे ऐसे करके आप सारे नंबर पक्के कर सकते हो, ठीक है। कन्फर्मिटी है, मेरे वीडियोस में से क्वेश्चन आपको डायरेक्ट मिलेंगे, इस चीज़ की अश्योरिटी देता हूँ मैं। पढ़ लो लेकिन सारी वीडियो, एक मत पढ़ के जाना, सारी पढ़ के जाना, टॉपिक सारे पढ़ लेना। वियतनाम है, नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है। इंडिया और वियतनाम की ये जो एक्सरसाइज है ये थर्ड एडिशन हुआ है, ठीक है, अभी जो है ये थर्ड एडिशन हुआ है, ठीक है। ये कहाँ पे, चंदी मंदिर जो है लोकेशन, वहां पे इस एक्सरसाइज को जो है कंडक्ट किया गया और इंडिया और वियतनाम का एक्सरसाइज है। इंडिया इंडिया और पैसिफिक विजन है कि चाइना को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं बनाना, ठीक है, इंडिया इस वजह से वियतनाम के साथ ये एक्सरसाइज जो है कंडक्ट करता है। बहुत इंपॉर्टेंट हो गया कोर पार्ट। वैसे कोर पार्ट का क्वेश्चन मैंने करा दिया है, ठीक है, कोर पार्ट का क्वेश्चन पूरा हो चुका है, इसको छोड़ेंगे। चलिए हाँ जी, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये एक बड़ा ड्रिल है, ये इंडिया खुद करता है ये ड्रिल। इंडियन ओशियन नेवल जो है सिम्पोजियम जो है ये एक मैरीटाइम एक्सरसाइज है, ये इसका फर्स्ट एडिशन हुआ है, पहला एडिशन हुआ है, और ये कहाँ पे कंडक्ट किया गया, इसमें मतलब इंडियन नेवी अपना खुद का ही ट्रायल लेती है, तो ये पहला एडिशन है टू चेक कि इंडियन नेवी कितनी स्ट्रॉन्ग हो रही है। तो ये कहाँ पे इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया, पहला ही एडिशन है, तो क्वेश्चन आपको मिल सकता है।
बताइए, पहला एडिशन है तो क्वेश्चन आपको मिल सकता है। आंसर है इस क्वेश्चन का अरेबियन सी, ठीक है, अरेबियन सी इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ध्यान रखना, ये क्वेश्चन याद भी कर लेना कि भाई ये एक्सरसाइज जो है अरेबियन सी में जो है कंडक्ट की गई, ठीक है। इसमें ना और भी ऐसा नहीं कि सिर्फ इंडियन नेवी ने पार्टिसिपेट किया, बहुत सारी और अदर पार्टिसिपेंट थे, ठीक है। डेफिनेटली जब हम चीज़ों को ट्रायल लेते हैं कि इंडियन नेवी कितना कर रहा है तो उसमें और भी तो देश आएंगे ना, तो इसमें बेसिकली इंडियन ओशियन में जो इन्वॉल्वमेंट रखते हैं या फिर जो देश ऐसा जो इंटरेस्ट रखते हैं, example Bangladesh, France, India, Iran, इन सब के साथ जो है ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई। क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Six Indo Pacific nation exercise ये जो है किस नाम से रखी गई, कमेंट करिएगा। एंटी सबमरीन वारफेयर एक्सरसाइज है जो कि सिक्स इंडो पैसिफिक नेशन जिसमें India, USA, Australia, Canada, Japan, Korea जो है पार्टिसिपेट करिए। इस एक्सरसाइज का नाम क्या है, जल्दी से बताइए इस एक्सरसाइज का क्या नाम है, कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस एक्सरसाइज का क्या नाम है। बेटा कल ब्रांड एम्बेसडर का वीडियो आ जाएगा, सात बजे लाइव हो जाएगा। मैं पहले से ही टॉपिक डिसाइड करके रखता हूं कि आपको एक टॉपिक अपडेट कराना हर दिन, तो सात बजे का कल का टॉपिक है ब्रांड एम्बेसडर, सारे ब्रांड एम्बेसडर एक बार देख लेंगे, इमेज के साथ दिखा दूंगा, याद हो जाएगा, ठीक है। तो इसका फायदा होगा आपको कल की क्लास का बहुत ज़्यादा, ठीक है। सी ड्रैगन, ठीक है, ये जो एक्सरसाइज है इसमें छः इंडो पैसिफिक नेशन पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिसमें यूएसए आता है, ठीक है, इंडिया आता है, ऑस्ट्रेलिया आता है, कनाडा, जापान और साउथ कोरिया आता है। ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। इसका नाम क्या है? सी ड्रैगन एक्सरसाइज है। कौन सी एक्सरसाइज है? सी ड्रैगन एक्सरसाइज है। डेफिनेटली इसमें आप ये चीज़ देख पा रहे हो कि चाइना इसमें इन्वॉल्व नहीं है। आप हमेशा देखना कोई भी एक्सरसाइज होगी ना, बड़ी एक्सरसाइज, वो चाइना के अगेंस्ट ज़रूर होगी, क्योंकि चाइना अपने आप को, ठीक है, इंडियन ओशन का मास्टर समझ रहा है, तो डेफिनेटली उसको जो कम्पीट करने के लिए बाकी देश तो इन्वॉल्व होंगे ही एक साथ, है ना, जैसे क्वाड बना है, ठीक है। बताइए एक्स बोंगोसागर जो एक्सरसाइज है इंडियन नेवी और किसके बीच में होती है? इंडिया और किसके बीच में एक्सरसाइज होती है? मुश्किल है दोबारा क्वेश्चन। अच्छा, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है बांग्लादेश, ठीक है। क्या आंसर है इस क्वेश्चन का? बांग्लादेश इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन आपको ये मिल सकता है कि भाई ये सेकंड एडिशन इंडियन नेवी का है और इंडियन नेवी बांग्लादेश के साथ एक्सरसाइज करती है, सेकंड एडिशन है, बस इतना ही याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा। देखो आप एक चीज को समझो कि आप ना इन चीजों को ना एक बार में याद नहीं कर सकते, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप पढ़ोगे नहीं, कि याद नहीं हो रहा, जो चीज़ें याद करी हैं उसी को रिवाइज कर लेते हैं। अभी आपके पास समय है दोस्तों, चीज़ों को पढ़ भी लो और पीडीएफ से रिवाइज भी कर लो, याद हो जाएगा आपको। पूरा इन्फॉर्मेशन याद नहीं करना है आपको, बस ये पर्टिकुलर कुछ क्वेश्चन याद करके जाने हैं टॉपिक के, आएंगे क्वेश्चन पक्का, ठीक है। अगर छोड़ दोगे ना फिर पछताओगे कि एक वीडियो में सब कुछ था, क्वेश्चन करे नहीं हमने। याद करने हैं आपको, ठीक है, भूलना मत, ये क्वेश्चन करना ही है सारा का सारा, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन देखिएगा। इंडियन नेवी और रशियन नेवी एक एक्सरसाइज कंडक्ट करती हैं, नाम बताइए कौन सा है, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। अरे प्रकाश कल है ना एग्जाम, आठ टॉपिक करा दिया, आठ नंबर तो पक्के हैं, और भी पढ़ाई होगा पूरा जीवन में कुछ तो। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? कल पाँच तारीख को, हाँ वैसे एग्जाम है बहुत सारे बच्चों का। चलिए तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत इजी भी है। पेसेक्स जो है ये इंडिया और रशिया के बीच में एक्सरसाइज बहुत फेमस है, मतलब एक one of the easiest question मैं कह सकता हूँ कि पेसेक्स जो है एक one of the easiest question है जो कि आ सकता है, ठीक है। इसकी में इसमें इंडिया की तरफ से जो आईएनएस कोची है इसने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। ये एक्सरसाइज अरेबियन सी में हुई थी, ठीक है, दोनों नेवीज ने पार्टिसिपेट किया था। बहुत एक रेगुलर एक्सरसाइज जो कंडक्ट की जाती है इंडिया और रशिया के बीच में वो है, ठीक है, रेगुलर एक्सरसाइज। देखो जैसे मैं आपको ना नाम बताता हूँ, मित्रा शक्ति, सिलनेक्स, वरुणा, ठीक है, मिलान, ये हो गया, पैसेक्स हो गया, ये रेगुलर एक्सरसाइज है, इन पे क्वेश्चन ज़्यादा मिलता है, ठीक है। तो वो सारी इस वीडियो में कवर हो गए हैं, तो आप उनको एक बार रिवाइज करेंगे, ठीक है। रेगुलर एक्सरसाइज छोड़ना मत, उनके एडिशन जरूर पूछ ले पूछे जाते हैं जो रेगुलर एक्सरसाइज है। चलिए अब ये थोड़ा सा इतना रेगुलर नहीं है, लेकिन क्योंकि लेटेस्ट है, नया क्वेश्चन है, national cyber security incident response exercise NCX India, ये किस एजेंसी के द्वारा कंडक्ट कराएगी एक्सरसाइज, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है, ठीक है। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटेरिएट के द्वारा जो है ये एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई। देखिए बेसिकली अब जो है ना साइबर वॉरफेयर भी हो रहा है, डिफेंस इज नॉट जस्ट की इन्फेंट्री होगा, डिफेंस इज नॉट जस्ट की हवाई हमला होगा, साइबर अटैक एक डिफेंस का पार्ट है। तो मैंने तीन से चार क्वेश्चन साइबर अटैक के लेटेस्ट जो हुए हैं वो करा दिए। इंडिया की तरफ से जो एक्सरसाइज है ये जो है, जो पहले डीआरडीओ के हेड थे डॉक्टर सतीश रेड्डी, इन्होंने इस एक्सरसाइज को स्टार्ट करवाया था। इसमें जो है इनॉग्रेशन हमारे national security adviser Ajit Doval के द्वारा किया गया था। एक बड़ा इवेंट हुआ है इसके ऊपर, ठीक है, ध्यान रखना, एक बड़ा इवेंट हुआ है तो क्वेश्चन आपको मिल सकता है कि किसने ऑर्गेनाइज करवाई है, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटरी के द्वारा, सेक्रेटेरिएट के द्वारा इसे जो है कंडक्ट करवाया गया, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है भाई, ध्यान रखना है क्वेश्चन, ठीक है। चलिए ये मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, अमन सर wifistudy. अभी क्वेश्चन बचे हैं, ठीक है। देखो यार पूरा कवर करेंगे, पूरा वीडियो कवर होना चाहिए, एक घंटा प्लस ही जाएगी हर वीडियो, तो थोड़ा सा समय निकालना पड़ेगा आपको आज। आज क्या डेली सात बजे समय निकालना ही पड़ेगा, ठीक है। अल नहज फोर्थ एडिशन इंडिया और कौन से देश के बीच में, जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
चलिए, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है ओमान। अल नहज एक्सरसाइज जो है किसके बीच में? इंडिया और ओमान के बीच में ज्वाइंट कमांड कंट्रोल एक्सरसाइज होती है, ठीक है। तेरह दिन का ये एक्सरसाइज है, जिसमें इस बार का जो एडिशन हुआ था, ये जो एडिशन हुआ था ये राजस्थान में हुआ, बीकानेर। अच्छा, आप एक चीज देखना, जो ओमान एक्सरसाइज करता है ना, वो सारी एक्सरसाइज रेगिस्तान में होती है। आप इसका पर्पस समझ सकते हो, क्योंकि ओमान को जो उनका जो टेम्परेचर है, उनका जो क्लाइमेट है वो ऐसा ही है, डेजर्ट क्लाइमेट है। और जब डेजर्ट क्लाइमेट है तो वो तो ट्रेनिंग तो उसी चीज़ की करेंगे ना। तो इंडियन आर्मी जो उनकी ट्रेनिंग करवाती है वो राजस्थान में ही करवाती है। ध्यान रखना, ये क्वेश्चन आपको मिलता है तो आपको थोड़ा सा एक आइडिया रहना चाहिए कि ओमान की एक्सरसाइज तो वो राजस्थान में होंगी सारी, ठीक है। ये आपको कंसेप्ट समझने पड़ेंगे तभी आपको चीज़ें ना आसान लगेंगी। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कमेंट करिए बताइएगा। एक्स डस्टलिंग बहुत फेमस एक्सरसाइज है इंडिया की, किसके साथ होती है डस्टलिंग एक्सरसाइज? कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बेटा कवर सब करा दूंगा, कमेंट बॉक्स पे आपको लिख के जाना पड़ेगा कि सर ये टॉपिक कवर करा दीजिए, ठीक है। सात बजे वो हंड्रेड परसेंट मिलेगा, इस चीज़ की मैं श्योरिटी दे रहा हूँ, ठीक है। हंड्रेड परसेंट वो आएगा टॉपिक आपका सात बजे। चलिए आंसर है Uzbekistan. Ex dustling exercise India और उज्बेकिस्तान के ऊपर होती है, एक कॉमन एक्सरसाइज है, ठीक है। इसका थर्ड एडिशन हुआ है, अब इसका थर्ड एडिशन हुआ है क्योंकि ये उज्बेकिस्तान और इंडिया के बीच में है, तो ये एक्सरसाइज इस बार की उज्बेकिस्तान में ही कंडक्ट की गई थी। सिर्फ दो चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है, कि थर्ड एडिशन हुआ और उज्बेकिस्तान में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराएगा, ठीक है। क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, नमातिया हो गया क्वेश्चन शायद करा दिया मैंने, पूरा डिटेल मैंने इसको लास्ट वाले क्वेश्चंस में करा दिया है, ठीक है, ये आपको आ गया होगा। चलिए चलो, मे भी आपको ना इसका इसका नाम एटलीस्ट पता होना चाहिए, नाटो, क्योंकि ना अभी लेटेस्ट बहुत ज़्यादा फेम में आ गया था, तो इस वजह से नाटो की एक्सरसाइज मैं थोड़ी सी करा रहा हूँ। वर्ल्ड लेवल पे नाटो की एक्सरसाइज में क्वेश्चन आ सकता है कि भाई नाटो के हाल फिलहाल में मेरीटाइम एक्सरसाइज कंडक्ट करी मेडिटेरियन सी में, ठीक है, और इस एक्सरसाइज का नाम क्या, इस एक्सरसाइज का क्या नाम, तो दोस्तों इस एक्सरसाइज का नाम है नेपच्यून स्ट्राइक बीस बाईस, ठीक है। बस इतना याद रखो कि भाई नेपच्यून स्ट्राइक बीस बाईस नाटो के मेंबर्स जो हैं उन्होंने कंडक्ट करी थी, ठीक है, मेडिटेरियन सी में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए, तो ये आपका आज का टॉपिक खत्म, ठीक है। कल का वीडियो है ब्रांड एम्बेसडर, डिटेल में होगा, हर ब्रांड एम्बेसडर का इमेज, उसकी डिटेल, वो किस कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर बना, उस कंपनी में क्या है ऐसा खास, ये मैं आपको कल की वीडियो में डिटेल में पढ़ाने वाला हूं। एक घंटा दोबारा लेंगे। कल आप ब्रांड एम्बेसडर की वीडियो के लिए लाइव आ सकते हैं सात बजे, अमन सर wifistudy.
ये वीडियो सिर्फ एक करंट अफेयर नहीं है, जितनी भी मैं सात बजे करा रहा हूँ ये current affair plus static GK दोनों है, क्योंकि जब हम एक ब्रांड एम्बेसडर पढ़ रहे हैं तो वो करंट अफेयर है, लेकिन किसका ब्रांड एम्बेसडर बना है, कौन सी कंपनी है, कौन सा पीएसयू है, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है, वो स्टैटिक है। तो ये video static plus current affair है, जो कि सबसे ज़्यादा फायदेमंद होता है। टेलीग्राम चैनल सर्च कर लो अमन सर wifistudy, जो टॉपिक आपको चाहिए वो आप कमेंट बॉक्स पे ज़रूर डालिए। आपका जिसका भी एग्जाम है अच्छे से परफॉर्म करिए। कल दोबारा मिलते हैं, ठीक है। तो कल की वीडियो ज़्यादा स्पेशल होगी, ज़रूर जुड़िएगा, ठीक है, है ना। अगर आप चाहते हो, देखो हम हमारा पर्पस है आपकी तैयारी अच्छी करवाना, डिपेंड्स ऑन यू। आप Subscription लेना चाहें LIVEAMAN से Subscription लेके एक और डिटेल्ड कोर्स पढ़िए हर एक सब्जेक्ट का, डिपेंड्स ऑन यू, ठीक है। फायदा आपको डिस्काउंट लेने का होगा अपने कोड LIVEAMAN से, ठीक है। मिलते हैं आप सभी से कल की क्लास में। Till then good bye. Session को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करें, कमेंट बॉक्स पे लिखें, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। पीडीएफ मैं ज़रूर डालूंगा क्योंकि याद करना ज़रूरी है, सीखने के बाद समझने के बाद याद करना है, ठीक है। Okay bye, thanks a lot.